है ऐलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सो उम्मीद करूं हो अच्छे होंगे आपकी ट्रेडिंग जर्णि बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी आज हम बात करेंगे इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में किन स्टॉक्स में आज की डियट में बूव्मेंट आ सकता है तो मौर्णिंग में गैप अब कुल के 1766 का टार्गेट अचीब करें ठीक है उसके बाद आपको एक डाउन फॉल देखने को मिल सकता है उसके बाद यहां पर एक फिर से बेस बना करके स्टॉक ऊपर जाने की संभादना पूरी होती है तो मैं परफेर करूँगा आप इसमें एंट्री लेंगे सम्थिंग 1728 से 1730 के आसपास ठीक है आपका टार्गेट रहेगा 1766 रुपे का ओके यदि स्टॉक 1766 का लेबल ब्रेक करता है तो फिर स्टॉक 1810 रुपे का टार्गेट भी अचीब कर सकता है ठीक है दूसरा स्टॉक ह कल्यांग जोलेट्स में आप ब्रेक आउट देख रहे हैं ब्रेक आउट आपको देखने को मिला है यहीं पर एक एंट्री बन जाती है स्टॉक में इसी रेंज में रेंज होगी 410 से 415 के बीच टार्गेट हमारा रहेगा 425 का नेक्स्ट स्टॉक है मेक्स फाइन्स सर्विस MFSL में आपको ब्रेक आउट नजर आ ही रहा है इसल स्टॉक में एंट्री यहीं पर बनती है इसी रेंज में 1016 के आश्पास 1016 और 1010 के बीच में ठीक है टार्गेट हमारा 1032 का होने वाला है नेक्स्ट स्टॉक है टिक्सन टेकनोलोजी टिक्सन टेकनोलोजी में भी हमारी सेम एंट्री है यहीं पर एंट्री बनेगी इसी रेंज में जो की रेंज है 7438 रुपे से 7395 रुपे के आश्पास टार्गेट रहेगा हमारा 7584 रुपे का ओके नेक्स्ट स्टॉक है जन्सार टेकनोलोजी जन्सार टेकनोलोजी में आपको ब्रेक आउट देखने को मिला है लास्ट केंडल बड़ी है तो स्टॉक में आप एंट्री ले सकते हैं 605 के और 607 के बीच में ओके टार्गेट हमार नेक्स्त स्टॉक है भारती एर टेल में एंटी हमारी बनेगी 1220 के आसपास 1220 से 1223 में तार्गेट रहेगा हमारा 1230 रुपे का ठीक है स्ट लोस की बात कर लेते हैं भारती Airtel में स्टॉप्लось हमारा रहेगा 1219 रुपेश थीक है जंचार टेकनियोजी में हमारा स्टॉप्लस रहेगा 604 रुपेश डिक्सन टेकनियोजी में हमारा स्टॉप्लस रहेगा 7388 रुपेश MFSLrbed Max final service में हमारा स्टॉप्लस रहेगा 106 रुपे का वहीं कल्यांट जैलर्स में हमारा stop loss रहेगा 410 रुपे का और next और last है Metropolis में हमारा stop loss रहेगा 1717 रुपे ओके ये levels ध्यान में रखेंगे और स्वयम के analysis और अपने risk पर trade करेंगे क्योंकि वीडियो के वल education purpose के लिए बनाए गई है वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और share जरू करिएगा comment section में comment करना ना भूले मिलते हैं next video में तब तक के लिए सबी को राधे राधे राम राम